हेलो दोस्तो मेरा नाम महरशी शर्मा है अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तो आज हम बात करेंगे बैटनोवेट सी के बारे में बैटनोवेट सी एक ऐसा क्रीम है जिसे हम काफी सालों से यूज करते हैं आप मैसे काफी लोगों ने घर में भी देखा होगा इस ट्यूब को एक यलो कलर के पैकेट में एक ट्यूब आता है जो घरवाले काफी सालों से यूज कर रहे हैं तो आज हम बात करेंगे बैटनोवेट सी ट्यूब के बारे में तो बैटनोवेट सी ट्यूब को जो मैनुफेक्चर करता है उसका नाम है GSK कंपनी GSK Pharmaceutical Limited कंपनी इस ट्यूब को मैनुफेक्चर करती है अब हम बात करते हैं इसके कॉंपोजिशन के बारे में कि इसके अंदर क्या कॉंपोजिशन है जिससे ये ट्यूब इत्ता फायदेमंद होता है तो इसके अंदर बीटा मैथेसोन 0.1% होता है इसके अलावा क्लोरोक्यूनोल 3% इसके अंदर होता है इसके एक packet में एक tube निकलता है अब अगर हम बात करें इसके tube के use के बारे में तो ये एक परकार का cortico steroid है जो काफी समय हमारी तोचा में जैसे सूजन होती है या फिर हमारे तोचा में खुजली हो जाती है या फिर लालाल निसान हो जाते हैं या किसी भी type के खीड़े के काटने पर ये tube बहुत ज़्यादा काम करता है इन इसमें जो medicine है इसमें बीटा मेथिसोन, cortico steroid है इन जो chloroquinole है वो एक anti-fungal और anti-protocol medicine है बैटनोबेट C cream तोचा के fungus और bacterial infection का भी साथ में इलाज करता है इन इसके अलावा काफी बारी जब हमारी skin सूच जाती है या उसमें लालन टाइप के निसान या चक्ते टाइप के हो जाते हैं तो उसको भी ठीक करने में ये हमारी help करता है अब ये करता कैसे है? ये basically हमारी skin के ऊपर एक cover type का create कर देता है तो जब skin पर cover type का create कर देता है तो जो पहले problem होगी वो तो resolve हो जाती है और उसके अलावा दुबारा जो problem है वो नहीं हो पाती और दुबारा जो संकर्मन वगरा होता है या जो bacterial infection होने वाला होता है वो bacterial infection दुबारा नहीं होता अब हम और detail में अगर हम बात करें इसकी composition के बारे में तो beta-methyzone एक corticosteroide है जो skin के अंदर की जो कोशिकाएं होती है वो उन पर काम करता है और उन कोशिकाओं में से जो chemical निकलते है जिस कारण से ये सारी problem होती है वो उनको निकलने से रोकता है जब वो chemical निकलेंगे ही नहीं तो वहाँ पर जो खुजली है या जो सूजन है वो वहाँ से रुख जाता है और ये एक anti-allergy type का component है जो anti-allergy में भी help करता है इसके अलावा जो chloroquynol है वो जीवानियों को रोकता है और ये एक anti-fungal से related composition है जो anti-fungal चीज़ों को भी रोकता है betnobet C हम basically बहारी उपयोप के लिए यूज़ करते है कभी भी हम इसको अंदर या फिर मुह में इसको नहीं लगाते है जो इसका basic use है वो इसका basic use है outer skin के उपर और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि आपको थोड़ा से cream को use करना होता है आप इस tube को open करके इसकी थोड़ी से cream को अपनी उंगली पर लेके आप इसको लगा सकते हैं इसको नाक पर या पर मुह पर या फिर कान में इसका use ना करें बिगोज यह वहाँ पर infection कर सकता है यह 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 पर वहाँ पर adverse effect भी प्रियेट कर सकता है अगर बैटनोस बैट सी के precaution के बात करें तो यह केवल external use की उपयोग की cream है इसको कहीं भी internal उपयोग में नहीं हम दे सकते लेकिन फिर भी अगर किसी भी कारण वर्ष अगर यह आपकी आँख में नाख में मुह में अगर यह चला जाता है गलती से भी तो आप एक simple सादा पानी से आप उसको दो सकते हैं या साफ कर सकते हैं अगर हम इस दबा के side effect के बारे में बात करें तो खुझली, सुखापन, लाला निसान, जलन होना इसके basic side effect हैं लेकिन in case अगर आपको खुझली, सूजन या सांस लेने में तकलीफ हो रही है इस cream के उपयोग के बाद तो आप अपने डॉक्टर से चंसर्ट कर सकते हैं सबसे पहले डॉक्टर को यह बताना ज़रूरी है कि यह आपने किस परपस से आप इस tube को यूज कर रहे थे और in case अगर आप pregnant हैं या फिर आप breastfeeding करा रही हैं तो उस case में भी आपको सबसे पहले डॉक्टर से चंसर्ट कर लेना चाहिए इसके basic lab के बारे में अगर हम बात करें तो यह skin में होने वाले संक्रमन या फिर skin में होने वाले fungal infection उसके अलाबा सूजन खुजरी इन सारे चीनों में सबसे अच्छा उप्यों में आता है इसकी कीमत जो अभी market में इसकी जो कीमत है वो कीमत है इसकी 53 रूपी तीन पैसा यहनी 53 रूपे तीन पैसा इसकी कीमत है